Hi friends, welcome back to Education India. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे मौसम के बारे में, जहां पर 22 नवंबर 2020 को लेकर मौसम विज्ञान विभाग ने अपनी भविष्यवाणी जाहिर कर दी है और 22 नवंबर 2020 का संपूर्ण भारत का मौसम पूर्वानुमान जारी हो चुका है, जहां पर कई इलाकों में भारी बर्फबारी के साथ ही ओलावृष्टि की चेतावनी देखने को मिली और इसी खतरे को ध्यान में रखते हुए मौसम विज्ञान विभाग ने देश के विभिन्न हिस्सों में लोगों को सावधान रहने की हिदायत दे दी है और इसी के साथ ही राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गोवा, पंजाब, बिहार, मध्य प्रदेश, हरियाणा, कर्नाटक, तमिलनाडु जैसे राज्यों में हाई अलर्ट जारी कर दिया है और साथ ही आज से हाड़ कपाने वाली सर्दी को लेकर भी चेतावनी जारी हो चुकी है। तो अभी हम आप सभी को ये बताएंगे कि आज से किन किन इलाकों में भारी बर्फबारी का दौर शुरू होगा, आज कौन कौन से इलाकों में भयंकर शीतलहर चलेगी और आज कौन कौन से इलाकों में खतरनाक ठंड पड़ेगी। तो ये पूरी जानकारी जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए। लेकिन उससे पहले आप सभी से हमारा एक छोटा सा निवेदन है कि आपके अपने इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिए और पास में दिख रहे घंटी के निशान को अवश्य दबाइए ताकि आपको आगे भी मौसम के बारे में हर एक जानकारी सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए अभी हम जानते हैं 22 नवंबर 2020 के मौसम के बारे में संपूर्ण जानकारी, जहां पर आज कई इलाकों में भारी बर्फबारी देखने को मिलेगी, कई इलाकों में आज शीतलहर चलेगी और इसी को ध्यान में रखते हुए मौसम विज्ञान विभाग ने देश के सभी लोगों को सतर्क रहने की सलाह दे दी है। तो संपूर्ण भारत का 22 नवंबर 2020 का मौसम पूर्वानुमान जारी हो चुका है, जिसके अनुसार कई इलाकों में कुछ इस प्रकार के मौसमी सिस्टम बन चुके हैं जो कि अच्छी बारिश के लिए अनुकूल रहेंगे, कई प्रकार की भारी बर्फबारी के लिए अनुकूल रहेंगे। तो सबसे पहले मौसमी सिस्टम की बात कर लेते हैं, जहां पर देश के विभिन्न भागों में कई प्रकार के मौसमी सिस्टम बन चुके हैं जो कि देश के अलग अलग स्थानों पर भारी बारिश और बर्फबारी के लिए अनुकूल रहने वाले हैं। तो सबसे पहले अरब सागर पर एक सिस्टम प्रभावी होकर डिप्रेशन बना चुका और इस समय यह दक्षिणी मध्य अरब सागर पर आ चुका है, जो कि अच्छी बारिश के लिए प्रतिकूल रहेगा, अनुकूल रहेगा। वहीं हिंद महासागर में भूमध्य रेखा और इससे सटे दक्षिणी पश्चिम बंगाल की खाड़ी पर एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र बना हुआ है। इसके प्रभाव से इसी जगह पर एक निम्न दबाव का क्षेत्र जल्दी विकसित हो सकता है, जो कि अच्छे खासे तूफान के अनुकूल रहेगा। वहीं बिहार से दक्षिण पूर्वी मध्य प्रदेश तक हवाओं में कौन फ्लू एंस जोन बना हुआ है। उत्तर भारत पर बना पश्चिमी विक्षोभ आगे चल चुका है और कल शाम से एक नया पश्चिमी विक्षोभ बनने को लेकर आसार बताए जा रहे हैं, जो कि पहाड़ों के पास पहुंचेगा। वहीं दोस्तों बात करते हैं पिछले 24 घंटों के मौसम पूर्वानुमान के बारे में, मौसम हाल के बारे में और मौसमी हलचल के बारे में, जहां पर बीते 24 घंटों के दौरान गंगेय पश्चिम बंगाल में हल्की से मध्यम बारिश कुछ स्थानों पर हुई है, एक दो स्थानों पर तेज वर्षा हो चुकी है। इसके अलावा उत्तरी ओडिशा, झारखंड, छत्तीसगढ़, दक्षिणी पूर्वी मध्य प्रदेश, विदर्भ तटीय कर्नाटक, केरल और दक्षिणी तमिलनाडु के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश बीते 24 घंटों के दौरान हुई है। वहीं पर असम, अरुणाचल प्रदेश, उपहिमालय, पश्चिम बंगाल, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह तथा मध्य महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश हुई है। पंजाब, हरियाणा और उत्तरी राजस्थान में तापमान में गिरावट के चलते कुछ स्थानों पर शीतलहर जैसी स्थितियां देखने को मिली। अब बात करते हैं अगले 24 घंटों के दौरान संभावित मौसम पूर्वानुमान की, जहां पर कई इलाकों में बर्फबारी के आसार है, कई इलाकों में बरसात के आसार और कई इलाकों में शीतलहर को लेकर संभावनाएं बन रही है। तो आगामी 24 घंटों के दौरान गंगेय पश्चिम बंगाल, ओडिशा के उत्तरी तटीय भागों, पूर्वोत्तर राज्यों में कुछ स्थानों पर, जबकि छत्तीसगढ़, विदर्भ, तमिलनाडु और केरल में एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश संभव है। वहीं अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कई जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर भारी वर्षा हो सकती है। देश के बाकी भागों में मौसम शुष्क बने रहने के आसार बताए जा रहे हैं। मध्य भारत में न्यूनतम तापमान में अगले 24 घंटों के बाद दो डिग्री तक गिरने के आसार बताए जा रहे हैं और इस प्रकार से ये संपूर्ण भारत का मौसम पूर्वानुमान निकल के सामने आ चुका है, जिसके अनुसार कई इलाकों में बरसात देखने को मिलेगी, कई इलाकों में भारी बर्फबारी देखने को मिलेगी और कई इलाकों में शीतलहर चलेगी। तो दोस्तों इस प्रकार से अभी हमने आप सभी को 22 नवंबर 2020 के मौसम के बारे में पूरी जानकारी दी है, जहां पर खतरे को ध्यान में रखते हुए मौसम विज्ञान विभाग ने सभी लोगों को सावधान रहने की सलाह दे दी और भारी बर्फबारी और ओले गिरने की चेतावनी मिली है। तो इस प्रकार से ये पूरी मौसम की जानकारी रही है। तो यदि आपको ये पूरी मौसम की जानकारी अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को एक लाइक करिए और आगे भी इसी प्रकार की जानकारी देखने के लिए आपके अपने इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिए। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।